Hello, good morning dear student. I am librarian teacher Reeta ma'am और आज हम न्यू स्टोरी सुनेंगे जिसका नाम है दो बैल और बकरी।
Hello dear all, welcome to our channel Smart Indian Model School. Smart Indian Model School present Smart Indian EduFun classes. EduFun online classes includes course studies of playgroup to class 12, emotional and communication skills, happiness classes and DIY activities.
एक बार की बात है, एक किसान के पास दो बैल थे। एक का नाम था लाल बैल और दूसरे का नाम था भूरा बैल। वे दोनों उसके खेत को जोता करते, खूब मेहनत किया करते थे और वे बाजार में अनाज को बेचने भी जाया करते थे। जब वे दोनों थक जाते तो किसान उन्हें हरी भरी और ताज़ी घास खिलाया करता था, ताज़ा और ठंडा पानी पिलाता था। वे दोनों बैल बहुत ज़्यादा संतुष्ट और खुश थे। तभी वह किसान एक दिन एक बकरी को लेकर आया और वह उसे ताज़ी हरी सब्जियां और ताज़े ताज़े फल खिलाया करता था। वह बकरी भी उन्हें खाकर बहुत खुश थी और वह दिन पर दिन मोटी होती जा रही थी। उस बकरी को देखकर भूरा बैल लाल बैल से कहता है, देखो ना, ये बकरी तो मोटी ही होती जा रही है और हम तो इतना काम करते हैं, ये तो कुछ काम भी नहीं करती। इसे तो ताजे ताजे फल और सब्जियां खाने को मिलती है और किसान किसान तो सिर्फ हमें घास ही खाने को देता है। यह तो हमारे साथ अन्याय है। भूरे बैल की इस बात को सुनकर लाल बैल उससे कहता है, नहीं भाई, ऐसा नहीं है। किसान तो हमें भी हरी हरी घास खिलाता है, हमें ठंडा ठंडा पानी पिलाता है और हमें सोने के लिए, विश्राम करने के लिए साफ सुथरी घास देता है। हमें यह सब बातें नहीं सोचना चाहिए। हमें जो भी कुछ मिला है हमें उसी में ही खुश रहना चाहिए। अच्छा चलो ठीक है। अब बच्चों, कुछ दिनों के बाद उस किसान की बेटी की शादी होती है। सभी गांव वाले दावत पर आते हैं, मगर यह क्या, आंगन में वह बकरी तो थी ही नहीं। अब वह बकरी कहाँ चली गई? वे दोनों बैल सोचने लगे। तभी उनकी समझ आया कि उस किसान ने उस बकरी को बाजार में बेच दिया है और किसान इसीलिए ही उस बकरी को खिला पिला कर मोटा कर रहा था। अब यह बात भूरे बैल को समझ आ जाती है। वह लाल बैल से कहता है कि तुम सच ही कह रहे थे। तो बच्चों, आपको इस कहानी से क्या शिक्षा मिलती है? हमें इस कहानी से शिक्षा मिलती है, दूसरों के ज़्यादा सुख को देख अपना सुख ना भूलो। ईश्वर ने जो भी दिया उसी में ही संतुष्ट हो जी लो। I hope बच्चों कि आज की यह स्टोरी आपको अच्छी लगी होगी। बाय बाय बच्चों।
यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो आगे की वीडियो की नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए कृपया बेल बटन दबाएं और चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। Please subscribe our channel of Edufun classes. Thank you for watching.